सैम पित्रोदा के इस्तीफा से भारत के ऊपर जो इतनी बड़ी गालियां दी गई है वो नहीं मिट सकता। इसके लिए राहुल गांधी, सोनिया गांधी को देश से माफी मांगनी चाहिए। मुझे तो लगता है मां बेटे ने मिलकर के भारत को खत्म ही कर देना चाहते हैं। कभी हिंदू मुसलमान के नाम पर, कभी उत्तर भारत दक्षिण भारत के नाम पर, और अब रंगभेद के नाम पर इस ढंग से गालियां देना, देना ये भारत के लिए अपमान है। राहुल गांधी, सोनिया गांधी को माफी मांगनी चाहिए। लोग कहते हैं हम लगभग अट्ठासी प्रतिशत आबादी हमारी थी, नब्बे प्रतिशत, आज घट करके हम सत्तर प्रतिशत पर आ गए। मुसलमान आठ प्रतिशत थे, आज बढ़ करके सरकारी आंकड़े चौदह पंद्रह कहता है, मैं तो कहता हूं बीस हो गए। ये कांग्रेसियों ने बिहार सहित तमाम देश को धर्मशाला बना दिया। उन्नीस सौ इकहत्तर में जो बांग्लादेश से जो बांग्लादेशी घुसपैठी आए, उस समय से इन्होंने एक तरह से चारागाह बना दिया भारत को, बिहार को। रोहिंग्या, बांग्लादेशी घुसपैठी, इसको वोट बैंक कांग्रेसियों ने बनाया और ये भारत के सनातन को खत्म करने की एक साजिश भी है। आज मुसलमानों को बैकडोर से आरक्षण दे रहे हैं। ये हिंदुओं की घटती हुई आबादी, मुसलमानों की बढ़ती हुई आबादी, आप देखें जीरो से चौदह वर्ष के बच्चे की आयु मुसलमान में कितने परसेंट है, हिंदू में कितने परसेंट है आने वाले दिन में। और दूसरा देखें हमारा फर्टिलिटी रेशियो, उनका फर्टिलिटी रेशियो हिंदुओं के फर्टिलिटी रेशियो से एक प्रतिशत अधिक है, सवा प्रतिशत। ये सवा प्रतिशत अधिक होना ये बताता है कि आने वाले दिन में भारत को लोग islamic state बनाना चाहते हैं और ये साजिश बहुत बड़ी साजिश है। उसमें congress का सबसे बड़ा तुष्टिकरण रोल रहा आजादी के बाद से। ये वोट जिहाद का मामला है। अब आपने देखा होगा कि कई चैनलों पर हमने देखा कि अब मुल्ला तय करते हैं मुसलमानों को कि जारी करते हैं फतवा कि किस कैंडिडेट को वोट देना। वोट जिहाद और है क्या? देश में लव जिहाद किया गया, किन महिला लड़कियों को लव जिहाद के तरह किया लिया जाए। लैंड जिहाद किया गया, लैंड जिहाद भी है। ये congress ने सैतालीस के बाद जो जमीन हिंदुओं को सौंपना चाहिए वो मुसलमानों को सौंपते चले गए। भारत में एक तरह से सनातन को खत्म करने की साजिश है। मुसलमानों की बढ़ती हुई जनसंख्या, हिंदुओं का गिरता हुआ जनसंख्या, ये एक चिंताजनक स्थिति है। अगर इस पर नहीं हम चेते, कोई कानून नहीं बना, तो आने वाले दिन में बाढ़ भारत के लिए समस्या पैदा।
Sam.